बाजरे को उगाने के अनुशार हमने तीन भागों में भारत में बाटा गया है इसमें एक A1 जोन है जहांपे एनुवल जो रेनफाल है वो 400 मिलिमेटर से कम होती है और तीन राज इसमें आते हैं राजस्थान, गुजराथ, एंड हरियाना और एक A1 जोन है जिसमें 7 राज आते हैं इनमें राजस्थान, गुजराथ, हरियाना, पंजाब, दिल्ली, उत्रपरदेश, मद्परदेश और इन राज जो में जो एनुवल रेनफाल है वो 400 मिलिमेटर से अधिक होती है और तीसरा हमारा जोन है जिसे हम B जोन बोलते हैं इसमें महरास्थ्रा, तिलंगाना, आंधपरदेश, करनाटका, एंड तमिल लाडू आते हैं और इन राज्यों के लिए भी अलग-अलग किस्में विक्षित की गई है तो जोन के हिसाब से हमें किस्मों का चुनाव करना है पूसा संस्थान ने जोन A1 के लिए पूसा कंपोजिट 443 विक्षित की है जिसकी उपज 22-24 कोंटल परती हेक्टेर है और ये 88 दिन में पकर तयार हो जाती है ये कम वर्षा वाले छेत्रों के लिए बहुत उप्यूक्त है दूसरी हमारी जो किस्म है वो पूसा कंपोजिट 612 है जो B जोन के लिए विक्षित की गई है और इसकी उपद 26-28 कोंटल परती हेक्टेर है ये 80 दिन में पकर तयार हो जाती है और ये किस्म B जोन के लिए है और रोग रोधी है इसके अलावा हमारी एक किस्म है पूसा राजस्तान, हरियाना, गुजरात, दिल्ली, पंजाब, साथ राज्यों के लिए विक्षित की गई है इसकी उपद 26-28 कोंटल परती हेक्टेर है और ये है 80 दिन में पकर तयार हो जाती है पूसा संस्तान के दुवारा जो भी किस्में विक्षित की गई है वो सभी किस्में रोग-रोधी हैं मुक्यता जो डाउनी मिल्ल्यू एक बहुत परमुक बिमारी है बाजरे में और डूसरी बलास्ट की बिमारी बहुत परमुक है इन दोनों बिमार्यों के लिए हमारी जितनी भी किस्में है सभी रोग-रोधी है वो पंदरा से 30 जून के बीच में इसका उप जल निकासे की सुविदा मैत पूर्ण है क्योंकि यदि पानी खेत में रुख जाएगा तो उससे फसल को हानी पहुंच सकती है दूसरी बात यह है कि हमें किसानभाईयों से मनुरोद करूंगा कि वह हमेशा ही अपनी जो फसल है वो लाइन में लगाएं और लाइन से लाइन क है कि वह बहुत ही निरिणायक है उन दिनों में इसमें खर्पाटने खर्पहता नियंत्न की बहुता हो चेकता है तो कई अर्वर्ग की मातरा है बादरे में, वो सामाइन नहीं आता है, 60 kg नाइट्रोजन परती हेक्टेर, 40 kg फास्फोरस परती हेक्टेर, और 40 kg पोटास परती हेक्टेर के आवस्चेक्ता होती है.